हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अनअकैडमी के let's crack NEET P G platform पे। आज मैं आपके सामने फिर से एक नया टॉपिक लेके आया हूँ। आज मैं आपको Changes After Death के बारे में आपको बताने जाऊंगा मैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले थोड़ा अपने बारे में बता देता हूँ मैं। मेरा नाम है डॉक्टर Ambuj Mittal और मैं West Bengal University of Health Science का एलुमनाई रह चुका हूँ और अपने पास आउट होने के बाद से मैं टीचिंग लाइन से जुड़ गया, तो मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स को उनकी मंजिल तक पहुँचाया है। तो जैसे मैंने आपको बताया, आज का जो टॉपिक है वो Changes After Death है। इसको थैनेटोलॉजी के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि स्टडी ऑफ डेथ, उसको थैनेटोलॉजी बोला जाता है। तो चलिए थोड़ा सा अनअकैडमी के बारे में बताता हूँ। अनअकैडमी भारत के टॉप एजुकेटर्स आपको neet pg की प्रिपरेशन कराएंगे, आपको गाइड करेंगे, मेंटर करेंगे। यहाँ पे अलग अलग सब्जेक्ट्स के लिए अलग अलग एजुकेटर्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। ये एजुकेटर्स आपकी लाइव क्लासेस भी लेते हैं, स्पेशल क्लासेस भी लेते हैं। इन स्पेशल क्लासेस के थ्रू आप अपने डाउट पूछ सकते हैं, आपकी जो क्वेरीज हैं आप वो भी पूछ सकते हैं, क्योंकि ये लाइव क्लासेस होती हैं तो आप चैट करके आप अपने सारी समस्या, अपने टॉपिक्स से रिलेटेड आप अपनी सारी समस्या सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे प्रिपरेशन के लिए आप मॉक टेस्ट दे सकते हैं। इन मॉक टेस्ट के थ्रू आपको अपनी प्रिपरेशन का इवेल्युएशन पता चल सकता है। यहाँ पे फ्लेक्सिबल शेड्यूल्स हैं। अगर मैं एग्जांपल के तौर पे इंटर्न्स की बात करूँ तो इंटर्न्स का जो है डेली अलग अलग डेज में अलग अलग ड्यूटी आवर्स रहते हैं, तो ऐसे में उनको भी घबराने की कोई बात नहीं है। वो जब वो फ्री हों वो अपने हिसाब से यहाँ पे हमसे जुड़ सकते हैं। यहाँ पे लैंग्वेज प्रेफरेंस मिलती है। यहाँ पे इंग्लिश, हिंदी, मलयालम, तमिल और भी बहुत सारे लैंग्वेजेस में आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। यहाँ पे प्रैक्टिस के लिए अनलिमिटेड क्विजेज हैं। इन क्विजेज के थ्रू आप अपनी नॉलेज को टेस्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था, स्पेशल क्लासेस लाइव होती हैं, तो वहाँ पे आप चैट कर सकते हैं एजुकेटर्स के साथ, आपने आप अपने डाउट पूछ सकते हैं, क्वेश्चन क्वेश्चन पूछ सकते हैं, क्वेरीज जितनी भी हों वो सब आप क्लियर कर सकते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा रिमोट एरिया में भी रहते हैं तो भी आपको घबराने की कोई बात नहीं है। आपको बस इंटरनेट कनेक्शन चाहिए और आप हमसे जुड़ जाएंगे। इसका मतलब ये हुआ लर्न एनी टाइम एनीवेयर। आपको बस करना ये है, आपको अपने स्मार्टफोन में अनअकैडमी का लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको सब्सक्रिप्शन लेना है। सब्सक्रिप्शन के लिए भी आपको डिफरेंट ऑप्शंस मिल जाते हैं, one month, three month, six month, twelve month और ट्वेंटी फोर मंथ। तो अगर मैं इनके सब्सक्रिप्शन चार्जेस की बात करूं तो अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं L I V D R M, तो आपको कोई भी सब्सक्रिप्शन अगर आप चूज़ करते हैं तो आपको सब सब्सक्रिप्शन पे आपको टेन परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। तो अगर मैं वन मंथ की बात करूं तो वन मंथ का मेरा सब्सक्राइबर जो मेरा रेफरल कोड है वो यूज़ करने के बाद आपको पड़ेगा फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड का। अगर मैं थ्री मंथ्स की बात करूं तो मेरा रेफरेंस मेरा रेफरल कोड यूज़ करने के बाद आपको पड़ेगा eleven thousand two hundred fifty का। अगर मैं सिक्स मंथ की बात करूं तो मेरा कोड यूज़ करने के बाद आपको पड़ेगा एटीन थाउजेंड का। अगर मैं ट्वेल्व मंथ्स की बात करूं तो मेरा कोड यूज़ करने के बाद आपको पड़ेगा twenty two thousand five hundred का। ऐसे में अगर ट्वेंटी फोर मंथ की बात करूं तो अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं L I V E D R A M, ये कोड अगर आप यूज़ करते हैं तो आपको तुरंत टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा और ये आपको पड़ेगा ट्वेंटी सेवन थाउजेंड का सिर्फ। तो दोस्तों एक बार लेके जरूर देखिएगा मेरा कोड अप्लाई करके, तो आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक Changes After Death यानी कि थैनाटोलॉजी। तो स्टार्ट करने से पहले एक गहरी सांस लीजिए और बोलिए yes I can crack it, I can crack NEET P G. तो चलिए Changes After Death के अंदर पहला टॉपिक जो है मोड ऑफ डेथ, कि किन किन तरीके से जो डेथ है वो हो सकती है। तो डेफिनेशन क्या है, the mode of death refers to an abnormal abnormal physiological state that pertains at the life at the time of death. यानी कि इसके अंदर जो जो तरीके हैं, मोड जो है वो है कोमा यानी कि impairment of central nervous system, asphyxia, stoppage of respiration, syncope, stoppage of function of heart and circulation. तो इसके लिए एक छोटा सा निमोनिक है, वो है सैक। एस से है आपका सिंकोप, ए से है आपका एस्फिक्सिया, सी से है आपका कोमा। अगर मैं इन सब से रिलेटेड तरीका वो कॉजेस देखूं मैं, तो टेबल मैंने आपके सामने रखी है कॉजेस ऑफ कोमा क्या क्या हो सकते हैं। Head injury, intracranial haemorrhage, encephalitis, meningitis, diabetic ketoacidosis, uraemic coma, hepatic encephalopathy, apoplexy, opium या फिर barbiturate poisoning, alcohol intoxication, epilepsy या फिर हीट स्ट्रोक। इन सब इन सब में से किसी भी तरीके से कोमा हो सकता है। सिंकोप के कॉजेस देख सक देखते हैं आप। Vagal inhibition, massive myocardial infarction, aortic stenosis, pulmonary stenosis, pulmonary hypertension, pulmonary pulmonary embolism, cardiac tamponade, arterial myxoma myxoma, anaemia, blow on epigastrium. यानी कि इन सब तरीके से भी सिंकोप हो सकता है। अगर मैं एस्फिक्सिया के कॉजेज देखूं तो मैकेनिकल कॉजेज होते हैं, हैंगिंग होती है, स्ट्रैंगुलेशन होता है, थ्रॉटलिंग होता है, स्मॉदरिंग होता है, ड्रॉनिंग होता है, चोकिंग होता है, compression over chest, toxic causes की वजह से भी एस्फिक्सिया हो सकता है, ओपियम पॉइजनिंग की वजह से भी हो सकता है एस्फिक्सिया, कार्बन मोनोऑक्साइड पॉइजनिंग से भी हो सकती है asphyxia, cyanide poisoning, pathological causes जैसे मान लीजिए कोई टी बी वगैरह है तो एक्यूट इडिमा ऑफ ग्लॉटिस, जो ग्लॉटिस होता है अगर मान लीजिए उसका इडिमा हो गया तो उससे भी सांस अंदर नहीं जा पाएगी। Consolidation, pleural effusion, environmental causes जैसे मान लीजिए बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन वाले एरिया में अगर कोई है तो हाई एल्टीट्यूड, वहाँ पे ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, person trap in well, respiration in enclose space, तो इन सब चीज़ों से भी एस्फिक्सिया हो सकता है।
नेक्स्ट आता है मैनर ऑफ डेथ। क्या क्या तरीके होते हैं डेथ के। The manner of death refers to the way or design in which the cause of death comes into being. क्या क्या तरीके होते हैं? चार तरीके होते हैं। नेचुरल, अगर मैं अननेचुरल की बात करूं तो तो अननेचुरल भी तीन टाइप के होते हैं, होमिसाइडल, सुसाइडल या फिर एक्सीडेंटल। सुसाइडल तो वो होते हैं जिसमें इंसान अपनी खुद की जान ले लेता है। एक्सीडेंटल वो होता है जो किसी एक्सीडेंटल कॉज में, जैसे मान लीजिए रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट अगर हो गया है तो उसमें किसी की जान चली गई। होमिसाइडल होता है तो किसी ने किसी का मर्डर कर दिया हो। तो यही शोइंग मैनर ऑफ डेथ, एक होता है नेचुरल, एक होता है होमिसाइड, एक होता है एक्सीडेंटल, एक होता है सुसाइड। इसको भी एक आप निमोनिक से याद कर सकते हैं, शान। एस से होता है सुसाइड, एस से होता है होमिसाइड, ए से होता है एक्सीडेंटल, एन से होता है नेचुरल। तो यहाँ पे इस जो स्लाइड है, इस स्लाइड से हमने मैनर ऑफ डेथ के बारे में जाना। तो चलिए अब जानते हैं Changes After Death, क्या क्या चेंजेस आते हैं डेथ के बाद। तो तीन कैटेगरीज में, पहला है इमीडिएट Changes After Death. इसके अंदर क्या होता है? Stoppage of function of nervous system, stoppage of respiration, stoppage of circulation. तो डेथ के बाद ये तीन चीजें काम करना बंद कर देती हैं। अर्ली चेंजेस में क्या होता है? चेंजेस इन आईज, ये मैंने आगे स्लाइड में रखा हुआ है और मैं इसको डिटेल में समझा दूंगा। Changes in skin, cooling of body, postmortem lividity, rigor mortis and changes in muscles, changes in body fluid. ये सारी मैंने स्लाइड रखी हुई हैं। ये वीडियो को मैंने दो दो तीन पार्ट में मैंने मैं बना रहा हूँ। तो पहले पार्ट के अंदर मैं पोस्टमार्टम लिविडिटी तक मैं पूरा समझाऊंगा। लेट Changes After Death क्या क्या होते हैं? प्यूट्रिफिकेशन, एडिपोसियर और ममीफिकेशन, ये सारी चीज़ें होती हैं लेट चेंजेस में। तो हमने इस स्लाइड से हमने जाना कि इमीडिएट चेंजेस क्या आते हैं, कि जो जो नर्वस सिस्टम है और जो रेस्पिरेशन जो सिस्टम है और जो सर्कुलेशन है, ये सारी चीज़ें काम करना बंद कर देती हैं इंसान में। अर्ली चेंजेस में क्या आते हैं? आई में चेंजेस आते हैं, स्किन में चेंजेस आते हैं, बॉडी थोड़ी सी कूल होती है, पोस्टमार्टम लिविडिटी, इसको जो हम बोलते हैं, इसको हम लाइगर मोर्टिस भी बोलते हैं। इसको जो है चेंजेस, फिर इसके अंदर राइगर मोर्टिस भी आता है, चेंजेस इन बॉडी फ्लूइड भी उसके अंदर होता है। अगर मैं लेट चेंजेस की बात करूं तो लेट चेंजेस में प्यूट्रिफिकेशन हम देख सकते हैं, एडिपोसियर देख सकते हैं और ममीफिकेशन हम देख सकते हैं। तो चलिए, जैसे मैंने आपको बताया था आईज के चेंजेस के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले क्या होता है, इंट्रा जो ऑक्यूलर टेंशन है, यानी कि आई O T, intra ocular tension, ये जो होता है वो कम हो जाता है, ये गिर जाता है। नॉर्मल जो होता है वो होता है twenty five M M of H G M M of H G होता है नॉर्मल, लेकिन डेथ के बाद थर्टी मिनट्स के अंदर अंदर थर्टी मिनट्स के अंदर ये गिर जाता है three M M of H G तक, और जो है दो घंटे तक, टू आवर्स तक ये जीरो हो जाता है। तो यहाँ पे इंट्राओकुलर टेंशन के बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि कितने घंटे या कितने मिनट बाद कितना ऑकुलर टेंशन हो जाता है। तो थर्टी मिनट्स यानी आधे घंटे के अंदर तीन एम एम ऑफ एच जी यानी कि थर्टी का थ्री थ्री इधर होता है, टू आवर्स में पूरा ही इंट्रा ऑकुलर टेंशन पूरा ही गिर जाता है। अगर मैं पीपल्स की बात करूं तो डायलेटेड होती हैं और फिक्स हो जाती हैं। लॉस ऑफ पिपलरी रिफ्लेक्स, जो पिपलरी रिफ्लेक्स है वो भी लॉस हो जाता है, जो कॉर्नियल रिफ्लेक्स है वो भी लॉस हो जाता है। जो फंडस एग्जामिनेशन की अगर मैं बात करूं तो फिनोमिनन ऑफ ट्रकिंग इसके अंदर देखा जाता है। इसको एक नाम से जाना जाता है, उस नाम उसका नाम है केवोर्कियन साइन। केवोर्कियन साइन के नाम से भी हम इसको जानते हैं। तो इसके अंदर क्या होता है, सेगमेंटेशन ऑफ रेटिनल वेसल, यानी कि जो जो रेटिनल वेसल्स हैं इसमें थोड़े से सेगमेंटेशन देखे जाते हैं, इसको केवोर्कियन साइन बोला जाता है। इसके अंदर टोके नोरे देखा जाता है, वैसे तो टोके नायर बोला जाता है इसको, लेकिन इस केस में क्या होता है, ये जो आप जो एपिथेलियल का जो डीस्क्वेमेशन देख सकते हैं, क्या होता है, this sort of change is seen in sclera when eye remains open, in developed it develops because of drying and desiccation of the conjunctiva and sclera and appears at blackish brown discoloration. तो ये अगर मैं शॉर्ट में अगर बोलूँ तो एपिथेलियल एक्यूमुलेशन ऑफ स्क्लेरा ये होता है। तो चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं कूलिंग ऑफ बॉडी, इसको बोला जाता है एल्गर मॉर्टिस के नाम से भी ये चीज जानी जाती है। तो एल्गर मॉर्टिस क्या होता है कि डेथ के बाद थोड़ी सी बॉडी का टेम्परेचर डाउन होने लग जाता है। Normal oral temperature in in living individual is thirty seven degree centigrade यानी कि ninety eight point six degree Fahrenheit, whereas rectal temperature is about zero point five degree centigrade higher than oral temperature. यानी कि जैसे कि आपने मेडिसिन क्लास में भी ये देखा होगा कि जो थर्मोमीटर जो मुंह में रखते हैं उसका जो सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है, लेकिन जो इस जो छोटे चिल्ड्रंस जो होते हैं उनका जो है रेक्टल टेम्परेचर नापा जाता है वो जो है कोर बॉडी टेम्परेचर भी बोला जाता है, वो zero point five degree centigrade higher होता है ओरल टेम्परेचर से। तो after death temperature of the body decreases progressively until it reaches the ambient temperature. The fall of temperature from the death dead body is due to the following two reasons. ये जो कूलिंग ऑफ the body या फिर टेम्परेचर का जो गिरना होता है ये दो वजह से होता है। पहला है after death there is no heat generation due to loss of all physical, chemical and metabolic activity. Death के बाद हीट जनरेट नहीं हो पाती क्योंकि फिजिकल एक्टिविटी नहीं होती, केमिकल एक्टिविटी जो बॉडी के अंदर जो ग्लाइकोलाइसिस वगैरह से जो एनर्जी बनती है वो सब, मेटाबॉलिक एक्टिविटी, इन सब चीज़ों की वजह से जो रुक जाती है उसकी वजह से भी बॉडी टेम्परेचर गिर जाता है। There is constant loss of body heat until it comes to the level of environmental temperature as the heat regulatory regulating center get inactive due to death. यानी कि हमारी बॉडी में जो हीट रेगुलेटरी सेंटर जो होता है जिससे शिवरिंग वगैरह होता है वो सब नहीं हो पाता है, इन सब चीज़ों से भी बॉडी टेम्परेचर गिर जाता है। क्या क्या तरीके होते हैं? तीन तरीके होते हैं। Loss of body heat occurs from surface by three mechanism. पहला है कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन। इन तीन तरीके से बॉडी का हीट गिरने लग जाता है। रिकॉर्डिंग ऑफ टेम्परेचर, जैसे लिविंग के केस में तो माउथ में रख देते हैं। Temperature in cadaver is recorded at following site. The The clinical thermometer is used to record the temperature. The thermometer is about twenty-five centimeter in length with uh, graduation with graduation uh, rank, uh, ranging from zero degree centigrade to fifty degree centigrade. तो हम रिकॉर्ड करने के लिए क्या क्या तरीका लेते हैं? एक तो रेक्टम में चार four inches above the anus हम यहाँ पे रख के हम कैडेवर का टेम्परेचर कैलकुलेट कर सकते हैं, और सब हिपैटिक रीजन यहाँ पे भी रख के हम जो थर्मोमीटर होता है वो हम रख देते हैं और इससे हम टेम्परेचर हम रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो इसके अंदर एक ग्राफ आता है, सिग्मॉइड ग्राफ होता है, थोड़ा मैं इसको अगली स्लाइड में बता दूंगा। तो पहले इसके में जान लेते हैं। दो टाइप के जो इस इस ग्राफ के अंदर दो चीज़ें देखी जाती है, एक तो सरफेस और एक कोर। सरफेस में क्या होता है, initially there is loss of temperature from surface of the body with no loss from core of body. Core में क्या होता है, after initial phase when surface of cadaver has lost the temperature then begins fall of temperature from the core of cadaver and this is because of the insulation provided by the skin, fat and subcutaneous tissue. इन दोनों के फॉल से क्या होता है, as the rate of fall of temperature from surface and the core of cadaver occurs one after another we get uh, actually a sigmoid shape curve. तो जो सिग्मॉइड शेप कर्व है वो इन दो चीज़ों की वजह से होती है।
तो चलिए इस सिग्मॉइड जो शेप कर्व है, जैसे मैंने आपको बताया था, जो स्टार्टिंग का जो फेज है वो सरफेस की वजह से होता है और जो बाकी का जो कर्व है वो कोर टेम्परेचर के गिरने की वजह से होता है। ये जो सिग्मॉइड कर्व है इसको बोलते हैं हम it is the relation between temperature and time. और ये जो इस जो कर्व है इसका जो नाम है वो है Hansen's and normogram. Hansen's normogram Hansen's normogram इस सिग्मॉइड शेप कर्व का नाम दिया गया है। तो मेडिको लीगल इंपॉर्टेंस क्या क्या है इसके, हम कूलिंग ऑफ बॉडी से time since it is sign of death, time since death can be estimated, early cooling of body delays the progress of rigor mortis and thus retard decomposition. तो मैं राइगर मॉर्टिस के बारे में एक अलग वीडियो बनाऊंगा, अगली वीडियो मेरी उसी से रिगार्डिंग होगी। तो चल तो चलिए यहाँ पे टाइम सिंस डेथ के बारे में थोड़ा सा यहाँ पे बता देता हूँ कि हम कैसे हम टाइम कैलकुलेट कर सकते हैं इस एल्गर मोर्टिस के द्वारा। तो क्या होता है, जो रेट ऑफ फॉल होता है वो स्पेसिफिक होता है समर्स में और विंटर्स में। तो rate of fall in temperature summers में क्या होता है, समर्स में होता है zero point seven five degree Fahrenheit per hour और विंटर्स में होता है one point five degree Fahrenheit per hour. अगर हम इसको सेंटीग्रेड में अगर कन्वर्ट करूं तो zero point five degree centigrade per hour और ये होता है zero point seven degree centigrade per hour. तो समर में इस रेट से फॉल होता है और विंटर में इस रेट से फॉल होता है। तो अगर हमें टाइम सिंस डेथ अगर हमें कैलकुलेट करना है तो टाइम सिंस डेथ अगर कैलकुलेट करना है तो ये होता है normal body temperature minus rectal temperature divided by rate of fall in temperature. यानी कि अगर मान लीजिए आपके पास एक डेड बॉडी है जो कुछ ही टाइम हुआ है उसको डेथ हुए, तो हम क्या करेंगे, नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर जैसे मैंने आपको बताया था अट्ठानवे पॉइंट पाँच डिग्री फ़ारेनहाइट होती है, तो वो माइनस जो डेड बॉडी मिली है उसका रेक्टल टेम्परेचर हम उसका कैलकुलेट कर लेंगे। अगर मान लीजिए उसका रेक्टल टेम्परेचर मान लीजिए आता है ninety six point five degree Fahrenheit, तो यानी कि दो का लॉस हुआ, डिवाइडेड बाई अगर मान लीजिए समर का टाइम चल रहा है तो zero point seven five degree Fahrenheit, हम ऐसे करके वैल्यू रख देंगे और इससे हमें टाइम सिंस डेथ का हमें पता चल जाएगा। तो ये हमें जो फॉर्मूला ये हमें याद रखना पड़ेगा। Time of since time since death का क्या फॉर्मूला है, normal body temperature minus rectal temperature divide by rate of fall. तो ये हमारा इस फॉर्मूले से हमारा रेट ऑफ फॉल जान के हम टाइम सिंस डेथ कैलकुलेट कर सकते हैं। थोड़ा पोस्टमार्टम कैलोरिसिटी के बारे में बता देता हूँ। पोस्टमार्टम कैलोरिसिटी होता है increase in body temperature after death up to two hours. मैं इसको लिख देता हूँ, increase in body temperature after death up to two hours, यानी कि दो आवर्स के अंदर अंदर तक थोड़ा सा बॉडी टेम्परेचर इंक्रीज करता है। तो क्या क्या कंडीशन है कि जिसमें बॉडी टेम्परेचर थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है, तो जो ये इंक्रीज इन बॉडी टेम्परेचर होता है इसको हम पोस्टमार्टम कैलोरिसिटी के नाम से जानते हैं। तो क्या क्या कंडीशन है, सेप्टिसीमिया के केस में थोड़ा सा बॉडी टेम्परेचर इंक्रीज कर जाता है। अगर कोई इन्फेक्शियस डिजीज की वजह से किसी की डेथ हुई है तो उसके अंदर बॉडी टेम्परेचर थोड़ा सा इंक्रीज कर जाएगा। अगर सन सन स्ट्रोक हुआ है तो उसकी वजह से थोड़ा सा बॉडी टेम्परेचर इंक्रीज कर जाएगा। पॉन्टाइन हेमरेज के केस में थोड़ा सा बॉडी टेम्परेचर इंक्रीज कर जाता है। टिटनेस अगर होता है तो उसके केस में भी थोड़ा सा बॉडी टेम्परेचर इंक्रीज कर जाता है और स्ट्रिक्निन पॉइजनिंग के केस में भी थोड़ा सा बॉडी टेम्परेचर इंक्रीज कर जाता है। तो जो मैकेनिज्म है वो सेप्टिसीमिया और इन्फेक्शियस डिजीज के अंदर सेम है, वो है इंक्रीज प्रोडक्शन ऑफ हीट, और सन स्ट्रोक और पॉन्टाइन हेमरेज के अंदर जो होता है वो होता है हीट रेगुलेशन सेंटर डिस्टर्ब हो जाता है, इसकी वजह से थोड़ा सा टेम्परेचर रेज कर जाता है। टिटनेस और और स्ट्रिक्निन पॉइजनिंग के अंदर क्या होता है, heat production due to muscular activity, तो इस वजह से टिटनेस और स्ट्रिक्निन पॉइजनिंग के केस में हीट जो बॉडी टेम्परेचर होता है वो थोड़ा सा इंक्रीज कर जाता है। तो चलिए थोड़ा सा पोस्टमार्टम लिविडिटी के बारे में थोड़ा सा जानते हैं। इसको जैसे मैं बोला था लाइवर मॉर्टिस के नाम से भी हम जानते हैं, पोस्टमार्टम हाइपोस्टेटिस हाइपोस्टेसिस के नाम से भी जानते हैं, इसको पोस्टमार्टम स्टेनिंग के नाम से भी जानते हैं। जो कॉमनली जो वर्ड यूज किया जाता है पोस्टमार्टम स्टेनिंग वर्ड यूज किया जाता है। तो चलिए थोड़ा सा इसको डिफाइन करते हैं। Postmortem lividity is a purple, जो पर्पलिश ब्राउन, पर्पलिश ब्लू और रेडिश ब्लू Purplish blue और reddish blue discoloration due to settling of blood by gravitational force within the dependent dilated and toneless small small veins and capillaries of rete mucosum। यानी कि जो जो टोनलेस कैपिलरीज होती हैं उसके अंदर ग्रेविटी फोर्स की वजह से जो डिपेंडेंट पार्ट होते हैं उसके अंदर ब्लड एक्यूमुलेट या फिर सेटल हो जाता है, उसी की वजह से ब्लूइश पर्पलिश ब्लू या फिर रेडिश ब्लू डिस्कलरेशन देखा जाता है। तो ये आपके सामने एक मैंने इमेज रखा है। ये जो ये जितना भी आप पोर्शन देख रहे हैं ये है पोस्टमार्टम लिविडिटी, इसी को पोस्टमार्टम लिविडिटी बोलते हैं, या फिर इसको ये जितना पोर्शन आप देख रहे हैं ये पोस्टमार्टम लिविडिटी कहलाता है। तो जैसे मैंने आपको इसके अंदर बताया था कि जो टोनलेस स्मॉल वेन्स या फिर कैपिलरीज हैं उसके ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से ब्लड सेटल हो जाता है, उसी की वजह से ये कलर देखा जाता है। तो जैसे मैंने आपको बताया जो डिपेंडेंट पार्ट हैं उसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पे आपको बता देता हूँ। तो जैसे अगर मैं ये फिगर लूँ तो इस फिगर में क्या है, जो डिपेंडेंट पार्ट होंगे वो होंगे ये चीज, ये थोड़े डिपेंडेंट पार्ट होंगे। तो यहीं पे ही पोस्टमार्टम लिविडिटी या फिर पोस्टमार्टम स्टेनिंग देखा जाएगा। तो lividity appear over dependent part that is over back. अगर बॉडी ऐसे मिली हुई है तो lividity occur over dependent part that is over front, यानी कि अगर बॉडी ऐसे मिलती है तो जो डिपेंडेंट पार्ट होंगे वहीं वहीं पे ही पोस्टमार्टम स्टेनिंग देखी जाएगी। अगर मान लीजिए डेड बॉडी ऐसे मिलती है तो जो डिपेंडेंट पार्ट होगा, जैसे ये जो डिपेंडेंट पार्ट है यहाँ पे पोस्टमार्टम स्टेनिंग देखी जाएगी। इसके अंदर आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जैसे अगर मान लीजिए कोई ड्रॉनिंग का केस है, उसके अंदर जो डेड बॉडी होगी वो बार बार हिलती डुलती रहेगी, कभी इस कभी इस पोजीशन में आ रही है, कभी इस पोजीशन में आ रही है, कभी इस पोजीशन में आ रही है, फिर इस पोजीशन में आ रही है। तो बहती रिवर में अगर कोई ड्रॉनिंग का केस होता है बहती रिवर में, तो उस केस में हमें पोस्टमार्टम स्टेनिंग देखी नहीं जाएगी क्योंकि कोई डिपेंडेंट पार्ट उसमें रहेगा ही नहीं। तो जो इससे हम टाइम सिंस डेथ भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसके अंदर जो विजिबल जो पोस्टमार्टम जो स्टेनिंग होती है वो जनरली तीन से चार घंटे में विजिबल हो जाती है, और जो मैक्सिमम होती है वो छः से बारह घंटे में होती है। मैं आगे आपको दिखा दूंगा, नहीं मैं लिख देता हूँ यहाँ पे। तो जो टाइम सिंस डेथ टाइम सिंस डेथ हम भी हम इस पोस्टमार्टम लिविडिटी से, पोस्टमार्टम स्टेनिंग से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया, जब ये विजिबल होने लग जाएगा तीन से चार घंटे में, ये मैक्सिमम देखा जाएगा छः से बारह घंटे में, और पोस्टमार्टम स्टेनिंग फिक्स फिक्स्ड कब हो जाएगी, फिक्सेशन हो जाता है सात से आठ सात से आठ घंटे में, और ये persist till persist till decomposition decomposition तक तक पोस्टमार्टम स्टेनिंग देखा जाता है, फिर उसके बाद ये चला जाएगा, उसके बाद ये ग्रीन कलर में भी कन्वर्ट हो जाता है। तो इसके बारे में जैसे मैंने आपको बताया कि कोई बहती रिवर में अगर कोई पर्सन अगर ड्रॉनिंग का केस देखा जाता है तो उसके अंदर पोस्टमार्टम लिविडिटी नहीं देखी जाएगी, क्योंकि बॉडी उसके अंदर कॉन्स्टेंटली मूव करती जा रही है, तो कोई डिपेंडेंट पार्ट कोई नहीं मिलेगा। ऐसे ही अगर मैं बात करूं कि हैंगिंग के केस में, हैंगिंग के केस में जो मैक्सिमम स्टेनिंग देखा जाएगा वो फुट में देखा जाएगा, और जो हैंड में और मेल जेनिटेलिया में भी देखा जाएगा। तो अगर मैं हैंगिंग का कोई केस अगर मैं आपके सामने रखूं, तो अगर मान लीजिए ये हैंगिंग का केस है, तो जो पोस्टमार्टम स्टेनिंग जो सबसे ज़्यादा देखी जाएगी वो यहाँ फुट में देखी जाएगी, हैंड में देखी जाएगी और जेनिटल एरिया, इस एरिया में भी देखी जाएगी, क्योंकि जो डिपेंडेंट पार्ट है, जो ग्रेविटी जो ग्रेविटी की आ, की मदद से जो ब्लड सबसे ज़्यादा एक्युमुलेट होगा वो इन्हीं सब पार्ट में एक्युमुलेट होगा। तो इसलिए जो मैक्सिमम स्टेनिंग देखी जाएगी वो फुट, हैंड और जेनिटल्स में देखा जाएगा। तो अगर मैं मेडिको लीगल इंपॉर्टेंस की मैं बात करूं तो हम टाइम टाइम सिंस डेथ भी इससे कैलकुलेट कर सकते हैं, और ये श्योर साइन होगा डेथ का। तो चलिए कॉजेज ऑफ डेथ देख लेते हैं कि कि कौन से कॉज में कौन सा कलर देखा जाता है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड कार्बन मोनोऑक्साइड के, के केस में पिंक कलर की लिविडिटी यानी स्टेनिंग देखी जाएगी, क्योंकि कार्बोक्सी हीमो हीमोग्लोबिन, ये मैं इसको अच्छे से मैं कर देता हूं मैं Carbon haemoglobin, carboxy haemoglobin की की वजह से ये पिंक कलर देखा जाता है। साइनाइड पॉइजनिंग के केस में चेरी रेड कलर देखा जाता है due to excessive oxygenated blood. और फ्लोरो एसिड फ्लोरोएसिटेट के अंदर भी पिंक या फिर चेरी रेड कलर देखा जाता है, दोनों ही केस में एक्सेसिव ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है उस वजह से। रेफ्रिजरेटेड में पिंकिश कलर देखा जाता है, हाइपोथर्मिया में भी पिंकिश कलर देखा जाता है, दोनों ही केस में retention of oxygen in cutaneous blood by cold. Sodium chloride के केस में, पॉइजनिंग के केस में ब्राउन कलर देखा जाता है क्योंकि इसके अंदर मिथ हीमोग्लोबिन की वजह से ये ब्राउन कलर देखा जाता है। हाइड्रोजन सल्फाइड के केस में सल्फ हीमोग्लोबिन की वजह से ग्रीन कलर देखा जाता है। एनिलीन पॉइजनिंग के केस में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होता है उसकी वजह से डीप ब्लू कलर आता है। कार्बन डाइऑक्साइड की पॉइजनिंग अगर बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड इनहेल कर लिया है तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड की वजह से ब्लूइश कलर का स्टेनिंग देखा जाएगा। तो दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट टेबल है ये ये टेबल अपने अपने नोट्स में लिख लीजिए, इससे हमारे काफ़ी सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में यहीं पे एंड करता हूँ। एंड करने से पहले थिंक पॉजिटिव, अगर आप हमेशा पॉजिटिव सोचेंगे तो आप पक्का neet pg क्रैक कर जाए कर जाएंगे। तो अपने अंदर हमेशा ये बोलिए कि कि let I can crack it, I can crack NEET P G. तो हमेशा पॉजिटिव सोचिए, नेगेटिव मत सोचिए, हमेशा पॉजिटिव सोचिए। पॉजिटिव सोचने से ही आप अपनी मंजिल तक पहुंचने के एक कदम आगे बढ़ा लेंगे। दोस्तों एंड करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, हमारा जो अनअकैडमी का यूट्यूब जो चैनल है इसको आप सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। हमारा जो चैनल है let's crack NEET P G channel, इसको आप लाइक भी करिए। जितने ज़्यादा लाइक आते हैं उससे हमें मोटिवेशन मिलता है और भी ज़्यादा वीडियो बनाने के लिए। अगर आप बेल आइकन को प्रेस करते हैं तो डिफरेंट आपको हमारी नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको आता रहेगा, तो इससे आप हमारी कोई भी वीडियो को मिस नहीं कर पाएंगे। ध्यान रखिएगा दोस्तों, मेरा जो कोड है वो है L I V E D R A M. ये यूज़ करने से आपको तुरंत टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। जैसे मैंने आपको ट्वेंटी फोर मंथ्स का मैंने आपको अगर मैं एग्जांपल लूँ तो उसके जो चार्जेस हैं वो है थर्टी थाउजेंड रुपीज़, लेकिन अगर आप मेरा कोड यूज़ करेंगे L I V E D R A M तो आपको थर्टी थाउजेंड नहीं देना पड़ेगा, ये आपको पड़ेगा सिर्फ ट्वेंटी सेवन थाउजेंड का सिर्फ। ऐसे ही मैंने आपको ट्वेल्व मंथ्स के लिए भी बता रखा है। ट्वेल्व मंथ्स के लिए यानी एक साल के लिए आपको मेरा कोड अप्लाई करने के बाद आपको twenty two thousand five hundred का पड़ेगा। तो दोस्तों बहुत अच्छे नॉमिनल चार्जेस हैं, एक बार आप सब्सक्रिप्शन लेके देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो दोस्तों आज इस टॉपिक को मैं दो तीन पार्ट में आ, मैं इसकी वीडियो बना रहा हूँ। तो ये पहला पार्ट था। नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको राइगा मोर्टिस और भी सारी चीज़ें, प्यूट्रिफिकेशन, ममीफिकेशन, ये सारी चीज़ें मैं अगली वीडियो में लूँगा। तो दोस्तों आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड करता हूँ। Thank you.
हाँ।